Hello friends, Meetu's kitchen में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपको घर पर बूंदी के लड्डू बनाने का बहुत ही आसान तरीका बताऊंगी। बस कुछ tips और tricks हैं जो अगर आप सही से फॉलो करते हैं तो आपके लड्डू बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। बूंदी का बैटर कैसे बनाना होता है वो आपको पता होना चाहिए। ये सभी tips मैं आपके साथ शेयर करूंगी। बिना झारे के कैसे आप घर की चीज़ों से बूंदी बना सकते हैं वो भी मैं बताऊंगी। वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो चलिए फटाफट बूंदी के लड्डू बनाना शुरू करते हैं। तो बूंदी के लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक कटोरी में बेसन ले लेना है। कोई भी कटोरी या कप आप सेट कर लीजिए और उसी से हम बाकी चीज़ों का मेज़रमेंट भी करेंगे। बेसन को एक बाउल में कर लिया है। बेसन को अब हमें घोलना है। तो फ्रेंड्स, अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका घोल बनाएंगे। तो बेसन में से गुठलियों को हटाने के लिए पहले हम थोड़ा पानी डालकर बेसन को घोलेंगे ताकि इसकी जितनी भी गुठलियां हैं वो ख़त्म हो जाएं। उसके बाद हम इसमें और पानी ऐड करेंगे। तो मैं इसे अच्छे से फेंट लेती हूँ। इसे मैंने लगभग 2 से 3 मिनट अच्छे से फेंटा और बेसन की सारी गुठलियों को ख़त्म कर लिया है। तो फ्रेंड्स, आज मैं इसमें थोड़ा सा कलर मिला के बूंदी के लड्डू बना रही हूँ। आप बिना कलर के बना सकते हैं। यहाँ मैंने थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर लिया है। कलर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आपकी मर्जी है, आपको पसंद हो तो डालिएगा, नहीं तो इसे स्किप कर सकते हैं। ऑरेंज फूड कलर डाल सकते हैं या येलो फूड कलर भी आप यूज़ कर सकते हैं यहाँ। तो यहाँ मैंने एक पिंच ऑरेंज फूड कलर लिया है। इसमें हम पानी मिला के इसे घोल लेते हैं और थोड़ा थोड़ा हम इसमें डालकर बेसन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो चलिए अब हम घोल बनाकर तैयार करेंगे फ्रेंड्स। इसमें हम और पानी ऐड करेंगे। ये देखिए, थोड़ा थोड़ा करके आपको पानी ऐड करना है। इस घोल को बनाने में जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी, क्योंकि अगर घोल ज़्यादा पतला हो गया तो आपकी बूंदी अच्छी नहीं बनेगी, उसमें ऑयल भर जाएगा, या फिर अगर घोल गाढ़ा रह गया तो बहुत मोटी बूंदी बनेगी और उससे क्या होगा कि बूंदी अच्छे से चाशनी नहीं पी पाएगी और आपके लड्डू बढ़िया नहीं बनेंगे। अगर आप बेसन को 5 मिनट अच्छे से हाई स्पीड पे फेंट लेते हैं, जैसे मैं चम्मच से फेंट रही हूँ, तो इसमें कोई भी ऑयल, सोडा या कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपकी बूंदी बिल्कुल परफेक्ट हलवाइयों जैसी बनकर तैयार होगी। बिल्कुल इसी तरीके से आपको बेसन को फेंट लेना है ताकि आपको बेसन के ऊपर हल्के हल्के से ये झाग दिखने लगे, तब समझिएगा कि आपका बैटर बिल्कुल बढ़िया बना है। तो ये आप जब चम्मच से इसे गिरा रहे हैं तो ये किस तरीके से फ्लोइंग कंसिस्टेंसी में बना है, ये देखिए इस तरीके से हमारा गिरना चाहिए बैटर, ये आप देख सकते हैं। तो घोल तैयार है। चलिए मैं आपको बूंदी बनाना बता देती हूँ।
तो चलिए बूंदी बनाना शुरू करते हैं। बूंदी बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में आपको तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद गैस के फ्लेम को लो कर दीजिएगा। तो यहाँ मैंने प्लास्टिक के कप में होल करके रखे हैं फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरीके से मैंने घर पर खुद का झारा बनाकर तैयार किया है। जैसा आप बाजार से लाते हैं वैसा ही झारा आप अपने घर पर एक प्लास्टिक के कप से बना सकते हैं। तो जो बुनाई वाली सलाई होती है उसी सलाई को मैंने गैस पर गर्म करके कप के अंदर डाल दिया और ये देखिए इस तरीके के बढ़िया होल तैयार हो गए हैं। आपको जो सलाई गर्म करने के बाद कप के अंदर की तरफ से बाहर की तरफ सलाई को डालना है ताकि जो हमारे छेद हैं वो बहुत ही बढ़िया बने और जब हम इसमें बूंदी डालें तो बिल्कुल गोल गोल बढ़िया बूंदी बनकर तैयार हो। तो इस तरीके से मैंने आज घर पर ही अपना झारा बनाया है, कोई मार्केट से झारा नहीं लाया। और ये जो प्लास्टिक का कप है एक बार अगर आपने रेडी करके रख लिया तो आप इसे हर बार इस्तेमाल करके बूंदी बना सकते हैं। तो चलिए बूंदी बनाना आप शुरू करते हैं। तो तेल अब हमारा अच्छा गर्म हो गया है, हाथ से मैंने चेक कर लिया, हीट अच्छी आ रही है। तो अब हम इसमें बूंदी डालेंगे। ये देखिए मैंने कप को कितनी ऊंचाई पे रखा है, कप हमारा थोड़ा ऊंचाई पे होना चाहिए और इसमें हमें घोल को डालना है। बस हमारे छेद में से बूंदी बहुत आसानी से गिर जाएगी। आपको बिल्कुल पास से बूंदी नहीं डालनी है फ्रेंड्स, अगर आप बिल्कुल पास से बूंदी डालते हैं तो बूंदी इतनी ज़्यादा गोल नहीं बनती। तो थोड़ा ऊंचाई पे कप को रख के आपको बूंदी डालनी है। और ये देखिए कितनी आसानी से हमारी बूंदी इसमें गिर रही है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको आसानी से बूंदी बनानी है। बिल्कुल गोल गोल बढ़िया बूंदी हमारी इसमें से निकल रही है। तो बूंदी को अब हम तल लेते हैं। बूंदी बनाते टाइम हमारा तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए। अगर तेल अच्छे से गर्म नहीं हुआ तो जब हम बूंदी को बनाएंगे और बूंदी तेल में जाएगी तो वो अपनी शेप नहीं ले पाएगी। तो इसलिए तेल अच्छा गर्म होना चाहिए। जैसे ही तेल अच्छा गर्म हो जाए गैस के फ्लेम को लो कर देना है ताकि जब हम बूंदी डालें तो बूंदी एकदम डलते ही जल ना जाए। इसलिए आपको गैस के फ्लेम को लो कर देना है। बूंदी हमारी क्रिस्पी हो चुकी है, अच्छे से तल चुकी है। अब हम इसे निकाल लेंगे। निकालने के लिए मैंने एक बर्तन के ऊपर छन्नी को रखा है ताकि जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो छन्नी से नीचे बर्तन में आ जाए। तो इसे हम इसमें निकालेंगे। अगर आपके पास इस तरीके की छन्नी ना हो तो आप एक नैपकिन पेपर के ऊपर बूंदी को निकाल के रखें ताकि एक्स्ट्रा ऑयल इसमें से निकल जाए। तो इसी तरीके से मैं सारी बूंदी बनाकर तैयार कर लूँगी। फ्रेंड्स, बूंदी आप बहुत तरीके से बना सकते हैं और भी कई चीज़ें हैं जिससे आप घर में बूंदी बना सकते हैं। मैं आपको वो तरीके भी बताऊंगी, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। चलिए देखिए हमारी गोल गोल बढ़िया बूंदी बनकर तैयार हो गई है। बहुत अच्छी बूंदी फूली है। ये देखिए कितने बढ़िया गोल गोल दाने हमारे बूंदी के बनकर तैयार हुए हैं।
और मैं आपको दिखाती हूँ, इसमें बिल्कुल ऑयल नहीं है फ्रेंड्स। देखिए बर्तन के नीचे बिल्कुल ऑयल नहीं आया है। हमारा जो बूंदी है वो बिल्कुल परफेक्ट बनी है, ना ही इसमें ज़्यादा तेल भरा और ना ही ये ऐसी बनी है कि ये बहुत ज़्यादा मोटे कवर की बनी है जो चाशनी को ना पी पाए। चलिए बूंदी बनकर तैयार है। अब फटाफट से हम चाशनी बना लेते हैं। तो उसके लिए यहाँ मैंने एक पैन रख लिया है, गैस पे पैन रखा है और जैसे मैंने जिस कटोरी से बेसन लिया था उसी कटोरी से मैंने आधा कटोरी चीनी ले ली है। चीनी को हम इसमें डाल देंगे और उसी कटोरी से नाप कर मैंने आधा कटोरी ही पानी लिया था। तो मैंने जितनी चीनी ली है उतना ही पानी भी इसमें डाल दिया है। तो अब हम चीनी को पिघला लेंगे। बहुत ही आसान है बूंदी के लिए चाशनी बनाना। चीनी मेल्ट हो चुकी है। अब मैं इसमें इलायची पाउडर डाल देती हूँ, जो कि ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें नहीं तो स्किप कर सकते हैं। इलायची पाउडर डाल के अच्छे से मिला लेते हैं। देखिए चीनी में चाशनी को आधा मिनट पका लेंगे दोस्तों। तो हल्की सी जैसे ही चाशनी में चिपचिपाहट आ जाएगी, हम अपनी तैयार की हुई बूंदी इसमें डाल देते हैं और बूंदी डाल के इसे अच्छे से मिला लेंगे दोस्तों। अब हम इसे अच्छे से मिला लेते हैं और चाशनी के साथ हम इसे अच्छे से पकाएंगे। ये देखिए, तो इस तरीके से मैं इसे चलाते हुए 2 मिनट तक पकाऊंगी, जब तक कि हमारी जो बूंदी है वो सारी चाशनी अब्जॉर्ब नहीं कर लेती और इसमें एक चिपचिपाहट नहीं आ जाती फ्रेंड्स, तब तक हमें इसे चलाना है। आप देख सकते हैं कि बूंदी कैसे ड्राई हो गई है, चाशनी एब्जॉर्ब कर ली है बूंदी ने। तो अब हमें गैस बंद कर देना है। बहुत ज़्यादा इसे ड्राई नहीं करना, नहीं तो आपकी जो बूंदी है वो खिल जाएगी। आप देख पा रहे होंगे कि बूंदी में हल्की सी मॉइस्चर बाकी है अभी, तो इतना मॉइस्चर हमें रखना है ताकि हमारी बूंदी के लड्डू बहुत ज़्यादा हार्ड ना बने या फिर बंधे ही ना, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए आपको हल्का सा इसमें मॉइस्चर रखना है ताकि ये थोड़ी देर रखने के बाद अपने आप ही इस चाशनी को अब्जॉर्ब कर लेंगे और हमारे जो लड्डू हैं वो बिल्कुल बढ़िया बनेंगे फ्रेंड्स। हमारी बूंदी जो है वो ठंडी हो गई है फ्रेंड्स। अब हम इसमें ये खरबूजे के बीज डाल देते हैं, इससे लड्डू का स्वाद और बढ़ जाता है। ये ऑप्शनल है, आप इसमें अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। तो देखिए कितनी आसानी से हमारे लड्डू बंध जाएंगे। थोड़ा सा बूंदी का मिक्सचर हाथ पे लेते हैं और इसे हल्का सा दबाएंगे फ्रेंड्स। इस तरीके से दबाकर हम बूंदी के लड्डू को बना लेते हैं। ये देखिए गोल गोल शेप देंगे हाथ से, हाथ हथेली के बीच में रख के इसे हल्का सा हिला लेते हैं। इससे हमारे लड्डू की शेप एकदम बढ़िया गोल गोल आती है।
ये देख सकते हैं आप कितनी आसानी से हमारा लड्डू बन गया है, कितनी बढ़िया बूंदी हमारी तैयार हुई है। लड्डू बहुत आसानी से बंद कर तैयार हो जाते हैं। बूंदी के लड्डू बनाना बहुत सिंपल है दोस्तों। बूंदी हमारी बिल्कुल गली नहीं है और चाशनी भी इसने अच्छे से एब्जॉर्व कर ली है, यानी हमारी बूंदी बिल्कुल परफेक्ट बनी है फ्रेंड्स। तो यहाँ मैं सभी लड्डुओं को इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लूँगी। ये देखिए हमारे बूंदी के लड्डू बिल्कुल तैयार हैं। मैंने सभी लड्डुओं को बनाकर रेडी कर लिया है। मैं आपको एक लड्डू तोड़ के दिखा देती हूँ कि हमारी बूंदी का लड्डू कैसा बना है। देखिए बहुत ही बढ़िया हमारा लड्डू बनकर तैयार हुआ है। ये देख सकते हैं आप, देखिए इस तरीके से मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देख सकते हैं आप, इनमें बहुत ही कम ऑयल यूज़ हुआ है फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं इसमें तेल भी ज़्यादा नहीं है, ना ही ये बहुत ज़्यादा चिपचिपे लग रहे होंगे कि जिसमें बहुत सारी चाशनी भरी हो। बहुत ही बढ़िया एक एक दाना खिला हुआ है और लड्डू हमारा देखिए बंद भी कितनी आसानी से रहा है वापस। ये देख सकते हैं आप, मैं इसे जब दोबारा बांध रही हूँ तो कितनी आसानी से ये बंध रहा है। आपको मैं बांध के भी दिखा देती हूँ इसी लड्डू को। ये देखिए कितनी आसानी से ये फिर से बंध गया है। और आप मेरे हाथ पे देखिए बहुत ज़्यादा ना ऑयल आया, ना ही हमारे हाथ पे बहुत ज़्यादा चाशनी निकल कर आई है। तो इसका मतलब है कि हमारे लड्डू बहुत ही बढ़िया परफेक्ट बने हैं। इसीलिए ये देखिए मेरे हाथ पे ना ही बहुत ज़्यादा चिकनाई है और ना ही बहुत ज़्यादा चाशनी है कि लड्डू में से चाशनी निकल के गिर रही है। तो हमारे जो बूंदी के लड्डू हैं वो बिल्कुल परफेक्ट बने हैं। तो इन सब चीज़ों से आप पता कर सकते हैं कि लड्डू कैसे बने हैं। उम्मीद है आपको ये तरीका पसंद आया होगा। आप भी अपने घर पर ये बूंदी की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए अब मैं आपको बता देती हूँ कि किन किन चीज़ों से आप बूंदी के लड्डू बना सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ मैंने पूरी तलने वाला ये चमचा लिया है, इससे हम बूंदी बना सकते हैं बहुत ईजीली। इसी के ऊपर आपको घोल को फैलाना है और बूंदी बन जाएगी। दूसरा मैंने यहाँ कद्दूकस लिया है, इस पे भी बना सकते हैं। तो कद्दूकस के सीधे ही तरफ आपको जहाँ ये सीधा हिस्सा जहाँ से हम किसी भी चीज़ को घिसते हैं उस तरफ आपको बैटर को डालना है और उससे भी बूंदी आपकी निकल जाएगी। दूसरा इस तरीके की फ्रेंड्स प्लेट होती है कई बार हमारे पास घर में जिनमें बहुत सारे छेद होते हैं, तो उन छेद वाली प्लेट्स का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे मेरे पास भी है एक, तो इससे भी आप बूंदी बना सकते हैं। और ये मैंने चौथा चीज़ आपको दिखाया है प्लास्टिक का कप, जिससे मैंने अभी अभी आपको बूंदी बनाकर दिखाई है। आपको ये तरीका भी पसंद आया होगा। अगर आपके पास इनमें से कुछ भी नहीं है तो आप इस कप से बना सकते हैं बूंदी। प्लास्टिक के कप आपको बाज़ार से भी 1 रुपये में मिल जाएगा आराम से। तो फ्रेंड्स बिना किसी खर्चे के आप घर पे ही रखी हुई चीज़ों से बना सकते हैं। इन सभी चीज़ों से घर पर बहुत आसानी से बूंदी बनाई जा सकती है। तो उम्मीद है आपको बूंदी के लड्डू बनाने का ये तरीका बहुत पसंद आया होगा। अगर तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।